नमस्कार बिहारी नियुज में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ हूं शिवानी और आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे पेठा के बारे में अच्छे स्वास्त के लिए संतलित और अच्छा भूजन जरूरी है अगर आप एक अच्छा डायट प्लान कर रहे हैं तो उसमें वाइट पंपकीन यानि सफेद पेठा को शामिल करना ना भूले अगर आपको यह पता नहीं है कि सफेद पेठा क्या होता है तो हमारा यह वीडियो आपके लिए उप्योगी होगा पेठे के उप्योग से कई शारिक और मानसिक समस्या दूर हो सकती है साथ ही यह कई बिमारियों के इलाज में भी सहायक हो सकता है बेशक यह स्वास्त के लिए लावकारी है लेकिन गंभीर बिमारी की अवस्था में इससे इलाज संभव नहीं है यह बस आपकी मदद कर सकता है शरीर की रोग परती रोधक यानी इम्म्यून सिस्टम को मजबूत करने में पेठा का उप्योग मददकार साबित हो सकता है पेठे को आयरवेद में इम्म्यूनिटी को बहतर करने के लिए लाज के तोड़ पर इस्तेमाल किया जाता है आयरवेद की कमी से इम्म्यून सिस्टम से जोड़ी समस्य उत्पन हो सकती है ऐसे में आयरवेद की कमी को पूरा करने में पेठा सहायक हो सकता है अगर कोई बढ़ती वजन और मोटापे से परिशान है तो इस परिशानी को दूर करने में पेठा सहायक होगा पेठे में एनोरेक्टिक्स गतिवीधियां पाई जाती है जो भूख को शांत रख सकता है इसके अलावा इसमें एंटी ओबिसिटी गुन भी होता है जो मोटापा को कम कर सकता है इससे वजन को नियंतरन में रखा जा सकता है फ्लू और कोल्ड की समस्या से छुटकाड़ा पाने के लिए पेठे का उपयो किया जा सकता है पेठे को इन्फ्लूएंजा यानि फ्लू और सर्दी के इलाज में अयरुवेधिक दवाई के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है गैस और कब्स ये दोनों पेठ की समस्या हैं इससे छुटकाड़ा पाने के लिए सफेद पेठा का उपयो किया जा सकता है पेठे में गेस्ट्रो प्रोटक्टिव एवव एंटी ऑक्सिडेंट गुन होता है इस गुन के कारण ये कब्स और गैस की समस्या से रहा दिला सकता है इससे पेठ को अडाम मिल सकता है सफेद पेठे के फायदे तनाव को कम करने में भी इस्तेमाल किया जा सकता है आपको पता होगा कि तनाव एक तरह का मानसिक विकार है जो दिमाग से जूड़ी अन्य पड़ेशानी के कारण हो सकता है ऐसे में पेठे का सेवन करना अलजाइमर जैसी मानसिक समस्या से राहत मिल सकती है पेठा खानी के फायदे किड्नी को स्वस्थ रखने के लिए फायदेमंद हो सकता है तो इसमें किड्नी को स्वस्थ रखने वाली सकती शाली एंटि ऑक्सिडेंट गति वीधी होती है ऐसे में पेठे के उपयोग से रैनल डैमेज यानि गुर्दे की शती को कम किया जा सकता है हिर्दे को स्वस्त रखने में भी सफेद कद्दू के फायदे को देखा जा सकता है पेठा में डियूरेटिक प्रभाव होता है जिसे बढ़ते रक्त चाप को कम करने के लिए दवाय के रूप में इस्तिमाल किया जा सकता है यूरीणरी-trac-infection के कारण पिशाव करते समय जलन महसूस हो सकती है इससे निजात दिलाने में पेठा सहायक होता है आवरबेद में पेठे को यूरीणरी-trac-infection के इलाज के लिए इस्तिमाल किया जाता है Water Retention की इस्थिती में शरीर के कई अंगों में पानी जम जाता है जिसे उन हिस्सों की मान स्पेशियों में सूजन की समस्या उत्पन होती है इसके अलावा यह कई अन्य समस्याओं को भी जन्म देता है ऐसे में पेठे का इस्तिमाल करना बहतर होगा जिन लोगों को आँखों से समबंधित समस्या है उनके लिए सफेद पेठे के फायते हो सकते हैं पेठे के उपयोग से Weason Boost यानि की देखने की शमता को बहतर किया जा सकता है इससे आँखों की रोशनी को बढ़ावा मिलता है इसलिए पेठा खाने के फायते में आँखों को स् बनारा इलर्जी होती है उन्हें इससे भी इलर्जी हो सकती है गर्वती महलाओं को और एक साल से कम उम्र के बच्चों को पेठा देने से पहले डॉक्टर की सला है जरूरी है आज के वीजिएव में बस इतना ही फिर मिलेंगे नई वीजियो में नहीं जानकारी के साथ और हम आशा करते हैं कि पेठे से संबंधित हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आप किसी विशेपर हमसे कुछ और पूछना चाहते हैं तो हमें आपकी सवालों की जवाब देने में खुशी होगी आप हमें सवाल कमेंट बॉक्स में बन्ने वाद